मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दुर्गा पूजा 2021 में कब आने वाला है, कलश स्थापना कब होने वाला है और कलश स्थापना का मुहूर्त क्या रहेगा। साथ ही अष्टमी, नवमी और दसवीं किस दिन रहेगा। दसवीं यानी कि माँ दुर्गा का जिस दिन विसर्जन होता है वो दसवीं और विजयादशमी दोनों एक ही होती है, वो कब रहने वाली है। तो शरद नवरात्रि 2021 से संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिल पाएगी। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाए। वीडियो अगर पसंद आए तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक जरूर करना है और कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखना है। अगर आपको इस विषय में कुछ और भी जानना है तो कमेंट बॉक्स में हमसे जरूर पूछें, मैं आपको उसका उत्तर जरूर दूंगा। तो सबसे पहले आइए जानते हैं कलश स्थापना के बारे में, क्योंकि कलश स्थापना जिस दिन होती है उसी दिन से दुर्गा पूजा आरंभ हो जाता है, नवरात्रि उसी दिन से आरंभ हो जाती है। तो आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि जो होती है उस दिन कलश की स्थापना की जाती है। तो 2021 में गुरुवार 7 अक्टूबर 2021 को प्रतिपदा तिथि दिन के तीन बजकर अट्ठाईस मिनट तक है, अर्थात गुरुवार 7 अक्टूबर को ही प्रतिपदा तिथि रहेगी और कलश स्थापन भी इसी दिन होगा। कलश स्थापन को घट स्थापना भी कहते हैं। नवरात्रि का ये पहला दिन होता है। इस दिन घट यानी कि कलश की स्थापना की जाती है, जिस कलश की अगले 9 दिन तक पूजा अर्चना की जाती है। अब बात करते हैं घट स्थापना के मुहूर्त क्या रहेगा। तो घट स्थापना यानी कि कलश स्थापना का मुहूर्त रहेगा सुबह के छः बजकर सोलह मिनट से लेकर दस बजकर ग्यारह मिनट तक, यानी कि तीन घंटे चौवन मिनट की जो अवधि होगी ये होगी घट स्थापना करने के लिए। इसमें आप कभी भी घट की स्थापना, कलश की स्थापना कर सकते हैं। ये तो हो गई पहले दिन यानी कि कलश स्थापन की बात। आइए अब जानते हैं अष्टमी कब रहने वाला है। बुधवार 13 अक्टूबर 2021 को अष्टमी तिथि रहेगी। इस दिन अष्टमी तिथि रात्रि के ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट तक रहने वाला है। तो अष्टमी के दिन जो होती है वो माँ दुर्गा के आठवें स्वरूप महागौरी की पूजा अर्चना की जाती है। तो अष्टमी तो हो गई बुधवार 13 अक्टूबर 2021 को, और नवमी अगले दिन यानी कि गुरुवार 14 अक्टूबर 2021 को रहने वाली है। इस दिन नवमी तिथि जो रहेगी वो रहेगी रात्रि के नौ बजकर इक्यावन मिनट तक। उसके बाद देर रात्रि में फिर दसवीं तिथि चलेगी। तो नवरात्रि के नौवें दिन माँ दुर्गा के नौवें स्वरूप माँ सिद्धिदात्री की पूजा अर्चना की जाती है। विजयादशमी रहने वाला है शुक्रवार 15 अक्टूबर 2021 को। शुक्रवार 15 अक्टूबर 2021 को दसवीं तिथि रात्रि के आठ बजकर इक्कीस मिनट तक रहने वाला है। इसी दिन माँ दुर्गा का सुबह सुबह विसर्जन भी होगा। इसी के साथ दुर्गा पूजा 2021 की समाप्ति भी हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने आपको दुर्गा पूजा 2021 से संबंधित जानकारी दी है। इस संबंध में अगर आपको कुछ और भी जानना है तो निसंकोच कमेंट बॉक्स में हमसे पूछें, मैं आपको उसका उत्तर जरूर दूंगा। तो मिलते हैं इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तो देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।